नमस्कार फ्रेंड फ्रेंड हमारे चैनल में आप सभी का स्वागत है। फ्रेंड जैसा कि आप जानते हैं कि UPRVUNL TG2 का जो फॉर्म फिलअप करने का जो प्रोसेस है वो आज का लास्ट डेट है। फ्रेंड जैसा कि आप जानते हैं आज है 9 अगस्त। तो फ्रेंड आप जानते हैं कि आज लास्ट डेट है और आज मैं आपको बताऊंगा कि कितना इसमें टोटल फॉर्म फिलअप किया गया है। तो सारा कुछ मैं प्रोसेस आपको बताने वाला हूं। और सबसे पहले मैं आपको बता दूं फ्रेंड कि अभी तक आपको यही नहीं मालूम होगा कि जो है फॉर्म जो फिलअप किया गया है TG2 में, टेक्नीशियन ग्रेड 2 में, वो फ्रेंड जो है टोटल मतलब जैसे हमारा इंस्ट्रूमेंटेशन का हो गया, मैकेनिकल का हो गया, इलेक्ट्रिकल का हो गया, ये तीनों का फॉर्म जो फिलअप किया गया है वो अलग-अलग है कि एक ही है। ये सारा कुछ मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ। बस आप लोग वीडियो को लास्ट तक बने रहिएगा ताकि आपको मालूम चल सके। नहीं तो फ्रेंड आप कहेंगे कि जो है अभी आपको प्रोसेस सारा कुछ मैं बताऊंगा, बाद में उसका सोल्यूशन भी बताऊंगा कि कैसे कितना कितना इसमें फॉर्म को फिलअप किया गया है। और फ्रेंड आप सभी से मैं बताना चाहूँगा, अगर आप लोग UPRVUNL TG2 fitter electrician की क्लास करना चाहते हैं तो आप लोग के लिए हमारे चैनल पर मात्र चार सौ निन्यानवे रुपये में पेड कोर्स लॉन्च किया गया है। हंड्रेड परसेंट सफलता की गारंटी रहेगी। इसमें आपको जो है अगर जब आप कोर्स को ज्वाइन करेंगे तो आपको लगेगा कि हाँ हम किस टाइप से कोर्स को ज्वाइन किए हैं, सारा कुछ आपको बताया जाएगा। तो आप लोग कोर्स को ज्वाइन करें। और फ्रेंड मैं आप सभी से कहना चाहूँगा आप लोग टेलीग्राम व्हाट्सअप से जुड़ें, लिंक उसका डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया गया है। तो फ्रेंड मैं सबसे पहले आपको बता दूं, इसमें जो फॉर्म फिलअप करने का स्टार्टिंग डेट दिया गया था वो 16 तारीख को दिया गया था, 16 जुलाई को दिया गया था और लास्ट डेट जो है 9 अगस्त को दिया गया था, ठीक है। लेकिन ऐसा हुआ कि ये 15 जुलाई को ही आपका फॉर्म ऑनलाइन होना स्टार्ट हो गया था, शाम को ही स्टार्ट हो गया था। तो उस टाइम को मैं आपको दिखाऊंगा कितने फॉर्म फिलअप किए गए थे। उस टाइम मात्र 33 नंबर पे जो है मैंने इसको रजिस्ट्रेशन किया था, 33 नंबर पे। तो आप लोग देख लीजिएगा, मैं सारा कुछ प्रोसेस आपको दिखाऊंगा जो मेरे पास मैसेज आया हुआ है। और आज का जो है आज करीब चार बज के पंद्रह मिनट तक जो है मैंने रजिस्ट्रेशन किया हुआ है। तो उसमें कुल टोटल कितने फॉर्म फिलअप किए गए हैं सारा कुछ मैं आपको बताने वाला हूं। बस आप लोग वीडियो को लास्ट तक बने रहिएगा। तो फ्रेंड ये आप देख सकते हैं कि ये मेरे पास जो मैसेज आया था जो है वो 15 तारीख को आप देख सकते हैं, यहाँ पे आपके सामने दिया गया है। 15 तारीख को जो है कितने बजे दिया गया है, 15 तारीख नौ बज के चालीस मिनट पे, ठीक है। 15 तारीख नौ बज के चालीस मिनट पे मैंने रजिस्ट्रेशन किया था। मात्र कितने बच्चे इसमें थे, मात्र आप देख सकते हैं 33 बच्चों के बाद ही ये रजिस्ट्रेशन, मतलब 32 बच्चों के बाद रजिस्ट्रेशन हुआ था, 33 नंबर पर रजिस्ट्रेशन हुआ है। अब ये आप देख सकते हैं 15 जुलाई को, 16 जुलाई को बोला गया था, लेकिन 15 जुलाई को ही आपका फॉर्म फिलअप होना स्टार्ट हो गया था। तो ये अभी मैं आपको काफ़ी आप कह सकते हैं कि जो इसमें छिपा राज है वो मैं आपको दिखाने वाला हूँ, बस आप लोग लास्ट तक बने रहिएगा। और उसके बाद फ्रेंड मैं आपको बताना चाहूँगा और आज का आज का ये आप देख सकते हैं, आज का है ये कितने बजे, चार बज के पंद्रह मिनट पर टुडे आप देख सकते हैं, टुडे आज का है, नौ तारीख को है। इसमें कितने बच्चों ने फॉर्म को फिलअप किया, पैंतालीस हज़ार नौ सौ नब्बे बच्चों ने, मतलब फॉर्म को आप सबमिट नहीं कह सकते फाइनल, मतलब रजिस्ट्रेशन इतने बच्चों ने किया है, ठीक है। तो कुछ बच्चे ऐसे भी हज़ार दो हज़ार बच्चे, जैसा भी मैंने ही दो तीन रजिस्ट्रेशन किया हुआ है, जिसमें से जो है मतलब कुछ फॉर्म को फिलअप करने के लिए, कुछ चेक करने के लिए, तो इसमें आप कह सकते हैं बहुत से ऐसे मतलब हज़ार दो बच्चे, हज़ार दो हज़ार बच्चे ऐसे रहेंगे जो फॉर्म को सबमिट नहीं करेंगे फाइनल रूप से। तो पैंतीस हज़ार, पैंतालीस हज़ार नौ सौ नब्बे, ठीक है। तो इतने बच्चों ने मतलब अभी तक मतलब आप कह सकते हैं चार बज के पंद्रह मिनट, मतलब रात बारह बजे तक आप कह सकते हैं कि आपका फाइनल अगर देखा जाए तो पचास हज़ार के समथिंग बच्चे फॉर्म को मतलब फाइनल रजिस्ट्रेशन करें, मतलब रजिस्ट्रेशन करेंगे, ठीक है। तो कहने का मतलब यह है फ्रेंड कि इसमें अब, अब मैं आपको जो, जो इसमें छिपा राज है उसको मैं बताने वाला हूँ। टी जी टू, ठीक है। सबसे पहले आप यह ध्यान दीजिएगा कि टी जी टू, इसमें देखिए UPRVUNL T G, T G करके दिया है, तो टी जी टू मतलब आप मान के चलिएगा तो तैंतीस नंबर, मतलब ये जैसे हमारा मैकेनिकल हो गया, इलेक्ट्रिकल हो गया, इंस्ट्रूमेंटेशन, ये सभी को फॉर्म मिला के फिलअप किया गया है, ठीक है। सभी का फॉर्म मिला के फिलअप किया गया, सभी का रजिस्ट्रेशन इसमें टोटल है। ये मत आप समझिएगा कि इलेक्ट्रीशियन का ही है या फिर फिटर का है या फिर जो है इंस्ट्रूमेंटेशन का है। टी जी टू में जितने भी फॉर्म फिलअप किए गए हैं टोटल, टोटल की मैं बात कर रहा हूँ, टोटल इसमें जो है पैंतालीस हज़ार नौ सौ नब्बे, नौ सौ नब्बे चार बज के पंद्रह मिनट तक फॉर्म को फिलअप किया गया था। ये बारीकी पॉइंट्स मैं आपको बता रहा हूँ, अभी तक कोई आपको नहीं बताया होगा। अभी तक आपको बताएंगे इलेक्ट्रीशियन का है इतना फॉर्म या फिर इंस्ट्रूमेंटेशन का, फिटर का, ऐसा कुछ भी नहीं फॉर्म, सभी का जो है एक ही क्लियर है, मतलब आप कह सकते हैं ऑल है, तीनों का टी जी टू में जितने भी आ रहे हैं सभी का इसमें कंप्लीट किया गया है। तो लगभग लगभग पचास हज़ार के समथिंग फॉर्म पड़े हैं। अब इसमें छांटा जाए तो फिटर के अगर देखा जाए फ्रेंड तो फिटर के ज़्यादा बच्चे नहीं होंगे, इसलिए कि सीट भी ज़्यादा नहीं है। अभी काफ़ी ज़्यादा मतलब देखा गया था तो सीट का बहुत कम ही मतलब है, ओबीसी के बच्चे ज़्यादा हैं, इस वजह से सीट कम होगी। ओबीसी के बच्चे जो भी फॉर्म को फिलअप किए होंगे वो जनरल में किए हैं, ठीक है। तो या एस सी के बच्चे ज़्यादा फॉर्म किए हैं या फिर जो है आप कह सकते हैं जनरल के, लेकिन मैं फिटर बता रहा हूँ, ठीक है। तो ऐसा नहीं है, इसमें ज़्यादातर बच्चे जो है इलेक्ट्रीशियन के हैं, इलेक्ट्रिकल के जो आप कह सकते हैं सबसे ज़्यादा बच्चे इसमें फॉर्म को फिलअप किए हैं। तो ये है फ्रेंड अपडेट जो है। तो आप लोग अगर इसमें फॉर्म को फिलअप किए हैं तो ठीक है, आप लोग कोर्स को ज्वाइन कर सकते हैं, नहीं तो नेक्स्ट जो भी वैकेंसी आने वाली है उस पर आप लोग प्रिपरेशन करें। So thanks for watching and bye bye.